हलो दोस्त, खुसकबरी कहें या दुखबरी निवज, समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन जो हकिकत है वो सामने इस वीडियो में रखने के कोशिस कर रहा हूँ, अरार्बी, एलपी, डाइबर्शन पैनल और ओभी 400 कंडिडेट का ओफिसियल डाटा आ चुका है, कुछ लोग सुवगा से कॉमेंट कर रहे थे कि वाट्टप पे सर्कूलेट हो रहा है, यह क्या सही है या गलत है, तो नोटिस बिल्कुल सही है, लेकिन अभी आया नहीं है, अभी यह इंटरनल चल रहा है, आगे की प्रोसेस में आएगी तो वेपसाइट पे आएगी, लेकिन अभी थोड़ा सा इसको हम समझने की कोशिस करते हैं, कि अगर यह वेपसाइट पे आया, तो क्या क्या होगा, तो सबसे पहले देखिएगा, आरारवी भुनेसवर से 400 कंडिडेट को उठा कर, आरारवी राची, कोलकाता और मालदा में डालने की तयारी है, लेकिन आप कहिएगा कि भुनेसवर से उठा के 3 आरारवी में क्यों डाला जा रहा है, तो यहां देखिएगा, जोन का इसू है, जोन आपका है, साउथ इस्टर्न रेलवे, और साउथ इस्टर्न रेलवे की वेकेंसी है, अभी हम बीना देखें नहीं बता सकते, कि राची म आएगी कि कोलकाता में आएगी कि मालदा में आएगी, क्योंकि साउथ इस्टर्न रेलवे की वेकेंसी तीन जोनों, तीन आरार भी निकालती है, कोलकाता भी लेती है, मालदा भी लेती है, तो राची लेती है, साथ में अगर यह तीनों जोन में अगर नॉर्मल कंडिडेट 400 कंडिडेट कहां से आएंगे भुनेश्वर से तो राची कुलकाता और मालदा में वेटिंग किलियर होने की चांस बहुत कम हो जाएगा फिलाल के लिए और उन कंडिडेटों को बहुत बड़ा नुकसान होगा जो कंडिडेट अभी विविद में है कि वेटिंग से हमें जौ कंडिडेट का डाइबर्जन पैनल वाला अस्टेटस रूख सकता है तो यह और आरवी का मैटर है और इस मैटर को हम थोड़े से डिटेल में समझते हैं तो डिटेल में समझने के लिए उस लेटर को हमें ढूंडना पड़ेगा आप यहां ध्यान से देखिएगा डेट पां इसियल संख्या बगेरा बगेरा देके इन्होंने निकाला है जिसमें बताया गया है कि डिविजनल रेल्वे मेनेजर द्वारा डाइबर्जन पैनल और एलपी कटेगरी एक अबली 18 के कंडिडेट को भुनेश्वर से और राची आपका सिकंद्राबाद से दोनों से जो से से लेक्ट हुए थे किसके लिए ई-c-o-r के लिए जो सेलेक्ट हुए थे इनको डाइबर्ज करके कहां पे लाने की बात चल रही है तो ए-s-e-r साउथ इस्टार रेलवे का तो ध्यान दीजेगा यहां पे सबसे पहले आप समझ लेगे यह दोनों और और भी वह और भी है थोड़ा सा जो इनक्रीज बेकेंसी टेबल था उससे हम आपको समझा देते हैं क्योंकि कंप्यूजन न रहा जाए आपको तो देखिए सबसे पले हम सिकंदराबाद सर्च कर लेते हैं यहां पे नीचे की इस बेकेंसी टेबल में जो एलपी टेक्टिशन की थी तो कंडिडेट को पूरा पैनल जारी हो चुका है तब उसके बाद आप जाएंगे राची में राची कर अब बुनेस्वर जाएंगे तो बुनेस्वर उपर की तरफ आपको मिलेगा तो बुनेस्वर देखिए बुनास्वर में आपकी 228 लोगों की वेकेंसी थी यानि 400 और जो इस बेकेंसी टेबल में कहें तो एक अलाहबाद और एक आपका है कहें साउथ सेंटरल को छोड़के सारा जोनों में सबसे बड़ी बेकेंसी ये बन जा रही थी सिकंद्राबाद एक देखके और एलाहबाद छोड़के सबसे बड़ी बेकेंसी थी हलाकि भुनेस्वर में इ सब्सक्राइब जाएगी एसी टीर में तो किसको किसको सुल होगा तो देखिएगा एसबीर के कि यह को मालदा और कोलकाता में वो तो लगबल लगबल भर गया है तब ही डाइबर्शन पैनल के लिए तैयारी कर रहा है और दूसरी कंडिशन अगर माने तो यहां के जो वेटिंग कंडिडेट थे उनका वेटिंग और बढ़ जाएगा क्योंकि जब पहले ही में लिस्ट से कंडिड समझेंगे तो इसको समझते हुए देखते हैं कि एबब सब्जेक्टेट रेलवे बोर्ड डिसाइड किया है कि रेलवे बोर्ड ने डिसिजन ले लिया है और अप्रूब कर दिया है कि पर्पोजल टू क्या है डाइबर्ट चार सो इंपैलेड एलपी कंडिडेट टू साउ थिस्टन रेलवे एंस कमप्टेट रेजियर दिफलोइंग क्या क्या डिजायर है पॉइंट नंबर वन पॉइंट नंबर टू पॉइंट नंबर यह है कि अब भी जो कंडिडेट की ज्वाइनिग होनी थी ट्रेनिग होनी थी उनको फर्दर आघर तक रोक दिया जाए अगर ऐसा रोका क्यों जा रहा है उसका कारण टू है टू में लिखा जाता है कि willingness मांगा जाएगा हर candidate से क्या मांगा जाएगा हर candidate से willingness माना जाएगा कि आपका selection E O C R में हुआ है आप R R E A C R में जाना चाते हैं या नहीं जाना चाते हैं सीधी बासा में अब कुछ लोग कहेंगे कि मैं जाना चाता हूँ हाँ कुछ लोग कहते हैं कि नहीं जाना चाता अब दोनों की पैरा समझिएगा अगर आप जाना चाते हैं तो यहां की पैनल के हमस्वार से आपकी आगी के ज्वाइनिंग की प्रोसेस होगी यानि आपकी ज्वाइनिंग आपका ACR से जाएगा विलिंगनेस देते हैं तो अगर नहीं जाना चाहते हैं तो RRB इस पर डिसीजन लेगा कि 400 जो कंडिडेट हमारे हो रहते वो पूरे हो गए या नहीं हो गए कुछ लोगों के लिए तो हां कहा देंगे राम से किमकि जिनका नद्दिक होगा वो EG कहा देंगे कि मैं हां जाना चाहता हूं और जो नहीं होगा उन चाहेंगे कि नहीं तो 400 से ज़्यादा विलिंगने से आएगा तो नहीं कहने वाला कोई एफेक्ट नहीं पड़ेगा हां वाले के लिए EG भी हो जाएगा अब एक कंडिडेट के संख्या पर डिपेंड करेगा कि कितनी दंड होती है तो आप नहीं कहेंगे तो क्या हो सकता है आपकी RRB बुनेस्वर में ही ज्वाइनिंग मिलेगी लेकिन जब सीट खाली होगी और सीट कब तक खाली होगी अनुमान नहीं लगा सकते हैं आगे साथ में एक फॉर्मेट भी दिया गया है कि वह फॉर्मेट बरके विलिंगनेस मतलब अपनी सहमाति दे दे कि मैं जाना चाहता हूं या नहीं जाना चाहता हूं तो जो लोग जाना चाहते हैं वही सहमाति देंगे नहीं जाना चाहते हैं वो तो भरेंगे नहीं तो उसके ल नग्सन conspiracy seeing me टो तो आगे की ज्वाइनिंग होगी हि ओर भी गई होगी यह पैंडिंगinformation". नहीं होगी क्योंकि 40 कंडिट का फीष लपी का और 50 कंडिट अगर इन जोनों में एड़ेस्ट होगा, तो यहां के वेटिंग कंडिट का भी पैनल नहीं आएगा दूसरा अगर बुनेस्वर वाले कंडिडेट का बेनफीट क्या होगा बेनफीट यह होगा कि वे अपने ज्वाइनिंग की वेट कर रहे हैं और हो सकता है एक बैच में 200 लोगों का हो 100 लोगों का हो ऐसे से हो सकता है लेकिन यहाँ पे अगर 3RV में जाएंगे तो इनकी जल्दी हो जाएगी लेकिन लॉस उन कंडिडेटों का है जो वेटिंग में है तो उमीद है कि मैंने इसको अच्छी तरस्त समझाने के कोशिश किया है आपने समझ गया होगा थैंक्यू धेन्यवाद